Hello dear students, welcome back to YouTube channel Scholarships Alert. मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, HEC की जानिब से जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप अनाउंस हो चुकी है और इसकी जो डेडलाइन है अप्लाई करने की वो 9 दिसंबर है। जल्द से जल्द इस स्कॉलरशिप में अप्लाई कर लें। इस वीडियो में मैं दोनों पोर्टल्स पे ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने का तरीक़ेकार बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो में हर एक पार्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है ना वो मिस्टेक्स करते हैं, उसकी वजह से उनके फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं। तो काइंडली वीडियो को पूरा देख लिया करें, उसके बाद जितने आपने क्वेश्चन पूछने हैं ना आप पूछ सकते हैं। अब यहाँ पर देखें, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अनाउंसमेंट है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसीजर बताता हूँ, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। अब यहाँ पर अगेन मैं बता दूँ कि अप्लाई करने की जो डेडलाइन है वो 9 दिसंबर है। लास्ट डेट का इंतज़ार मत करना क्योंकि आखिरी दिनों में जो है ना दोनों पोर्टल्स बहुत ही बिजी रहते हैं, तो आप अपना फॉर्म सबमिट नहीं कर पाएंगे। अब इस स्कॉलरशिप में अप्लाई करने के लिए आपके पास वैलिड हैट या यूसेट का टेस्ट स्कोर होना चाहिए और इनकी जो वैलिडिटी होती है वो हैट की 2 साल की होती है और यूसेट की जो है ना वो 1 साल की होती है। हैट का अगर आपके पास स्कोर है तो वो 9 दिसंबर 2022 का हो या इसके बाद का हो, इससे पहले वाला नहीं होगा। और हैट का जो है ना, सॉरी यूसेट के लिए 9 दिसंबर 2023 का, ठीक है, या इसके बाद का, इससे पहले वाला नहीं होना चाहिए। जब आप HEC के पोर्टल पे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपने जो है ना ये स्कोर देना होता है, ठीक है। ये हमारा एजेंसी नंबर होगा, वहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे कैंपस चाइना की वेबसाइट पे जब हम अप्लाई करेंगे, ठीक है, उस वक्त। अब यहाँ पर प्रोग्राम्स की अगर हम बात करें तो इस बार जो है वो अंडर ग्रेजुएट्स, मास्टर्स और PhD programmes हैं। इनमें से हर एक प्रोग्राम में जो है ना वो चाइनीज़ लैंग्वेज प्रिपरेटरी जो स्टडी ईयर है वो 1 से 2 साल का होगा, ठीक है। और ये इनके आप ईयर देख सकते हैं, अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के 4 से 5 इयर्स होंगे, मास्टर वालों के 2 से 3 साल और डॉक्टरल स्टूडेंट्स के लिए 3 से 4 साल। यहाँ पर कह रहे हैं कि जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं ना उनके लिए ये जो है वो चाइनीज़ प्रिपरेटरी जो ईयर है ये रिमूव भी किया जा सकता है अगर उनके पास ये जो HSK का जो है ना लेवल 3 का अगर आपके पास स्कोर है तो। बाकी मास्टर्स और PhD वाले जो है ना उनके लिए जो है वो कह रहे हैं कि बहुत सारे जो है ना वो इंग्लिश में प्रोग्राम्स ऑफ़र किए जाते हैं, सो आप टेंशन ना लें। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो आप पाकिस्तानी या AJK national हों, आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए और क्लोजिंग डेट तक जो है ना आपके पास डिग्रीज़ आपकी रेडी होनी चाहिए। और यहाँ पर कह रहे हैं कि अंडर ग्रेजुएट के लिए आपके पास 12 साल की एजुकेशन होनी चाहिए विथ 25 ईयर्स एज और मास्टर्स के लिए आपके पास 16 साल की एजुकेशन हो विथ 35 ईयर्स एज रिक्वायरमेंट और PhD या डॉक्टरल प्रोग्राम के लिए आपके पास मास्टर्स या MS या MPhil की डिग्री होनी चाहिए विथ 40 ईयर्स एज लिमिट, ठीक है। और जी यहाँ पर कह रहे हैं कि चाइना स्कॉलरशिप काउंसिल पे भी कुछ रिक्वायरमेंट होगी, वो भी आपने पूरी करनी होगी। और यहाँ पर कह रहे हैं कि हर एक यूनिवर्सिटी में जब आप वहाँ पर चूज़ करेंगे तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी आपने उनकी एकेडमिक एलिजिबिलिटी लैंग्वेज रिक्वायरमेंट भी चेक करना है, ठीक है।
यहाँ पर ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, कह रहे हैं कि आपका जो है ना हैट या यूसेट में मिनिमम 50% जो है ना या 50 आपके मार्क्स होने चाहिए, तभी आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगी, ठीक है। और यहाँ पर अगेन बता रहे हैं कि हैट की जो वैलिडिटी होती है वो 2 साल होती है, चाहे आपका कितना ही स्कोर क्यों ना हो, लेकिन उनकी जो वैलिडिटी है वो 2 साल होती है और यूसैट की जो है ना वो 1 साल की होती है, ठीक है। अब यहाँ पर फाइनेंशियल कवरेज की अगर हम बात करें तो ये स्कॉलरशिप आपकी ट्यूशन फ़ीस से लेकर आपके जितने भी एजुकेशनल एक्सपेंस होते हैं या एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है या हेल्थ इंश्योरेंस है, ठीक है, या दूसरे एक्सपेंडिचर जो कि स्टूडेंट की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको सपोर्ट करने के लिए वो ये आपको ऑफ़र करते हैं, ठीक है। अकोमोडेशन आपको मिलती है और चाइना गवर्नमेंट की पॉलिसी के तहत जो स्टाइपेंड होता है वो भी आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं कि जो ट्रैवल का एक्सपेंस है ना वो आपने खुद पे करना होगा, आपने खुद अरेंज करना होगा। ट्रैवल का जो चार्ज है वो इसमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। अप्लाई करने का प्रोसीजर ये है कि पहले आपने जो है वो इनकी वेबसाइट पे दोनों पोर्टल्स पे आपने बेसिकली अप्लाई करना होता है, ठीक है। HEC की वेबसाइट पे और उसके बाद आपने ये जो CSC का पोर्टल है CSC का, इस पे भी आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। ये मैं आपको थोड़ी देर में मैं आपको दोनों पोर्टल्स पे एप्लीकेशन सबमिट करने का तरीक़ेकार बताता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर देखें, कह रहे हैं कि before applying kindly update your HEC profile with latest emails, cell phone number and update information. You are advised to complete submit your application as soon as possible. तो यहाँ पर देखें, कह रहे हैं HEC की जो ये वाला जो पोर्टल है ना, इस पर आपने काइंडली पहले अपनी एप्लीकेशन को स्टार्ट करने से पहले ना अपनी प्रोफाइल को अपडेट ज़रूर करना है। वो मैं आपको बताऊँगा कि आप अपनी प्रोफाइल को कैसे अपडेट करेंगे, उसके बाद ही आपने जो है ना वो अप्लाई करना है, ठीक है। और वहाँ पर ये जो चाइना की वेबसाइट है उस पर हमारा जो एजेंसी नंबर होगा वो 5861 होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कुछ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपने बेसिकली रेडी करने होंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट्स ये जो नीचे मैं आपको बता रहा हूँ ये उनसे लिए जाएंगे जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे ना कैंडिडेट्स, उनसे ये जो है ना सारे डॉक्यूमेंट्स लिए जाएंगे। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जो HEC की वेबसाइट पे आप फॉर्म फिल करेंगे ना उसके साथ आपने कोई भी डॉक्यूमेंट अटैच नहीं करना है, उसको एक सेपरेट स्पायरल बाइंडिंग करनी है। बाकी जो आपकी CSC जो एप्लीकेशन है CSC portal की, उसके साथ आपने जो है ना अपने जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो अटैच करवा के वो आपने अटैच करने होते हैं। और रिसर्च प्रपोजल जो कि मास्टर्स और PhD students के लिए होता है वो आपने अटैच करना होता है, ठीक है। और आइल्स टॉफिल या HSK का जो स्कोर है अगर आपके पास है तो वो आप अटैच करेंगे। आपका ऑर्डिनरी पासपोर्ट जो है ना उसकी आपने फर्स्ट पेज की 2 कॉपीज़ जो है ना वो आपने अपलोड करनी है, ठीक है। और फिज़िकल एग्जामिनेशन रिकॉर्ड, ये सारे जो ना ये बाद में आपसे लिए जाएंगे जब आप शॉर्ट लिस्ट होंगे, ठीक है। उसके बाद ही नीचे यहाँ पर कह रहे हैं कि अपना जो फॉर्म है उसके साथ जितने भी आप डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे लाइक फिजिकल एग्जामिनेशन रिकॉर्ड, इसमें जो है ना फिजिशियन के ऑफिशियल स्टैम्प होना लाजमी है, ठीक है। और आपका जो ये मेडिकल फॉर्म है ना या मेडिकल जो सर्टिफिकेट है ये 6 माह से ज़्यादा ओल्ड नहीं होना चाहिए। आपको पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट भी देना होगा और यहाँ पर और कुछ रिक्वायरमेंट नहीं है इतनी खास, ठीक है। और बाकी यहाँ पर कह रहे हैं कि applicants for graduate program must submit 2 recommendation letters. तो ये आप अपने जो प्रोफेसर्स हैं या एसोसिएट प्रोफेसर्स हैं वहाँ से आप इशू करवा सकते हैं। इन केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट आपने NOC भी देनी होती है, ठीक है। और यहाँ पर कह रहे हैं कि applicant under the age of 18 should submit the valid document for legal guardian in China. तो ये कुछ इनकी जो है ना वो जनरल इंस्ट्रक्शंस थी, कुछ इंट्रोडक्शन था, मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बता दिया है। अब मैं आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का जो है ना वो प्रोसीजर बताता हूँ, ठीक है। अच्छा जी, पहले जो है ना हम CSC के पोर्टल पे अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर लेते हैं, उसके बाद हम HEC के पोर्टल पे जो है ना अपनी एप्लीकेशन को सबमिट करते हैं। तो ये दो वेबसाइट्स हैं, इनमें से किसी भी आप क्लिक करेंगे तो आप जो है ना इनके इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको देखें ये स्कॉलरशिप्स का जो ये सेक्शन है, इसमें आपको यहाँ पर चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप का ऑप्शन भी मिल जाता है। इस पर आप क्लिक करके यहाँ व्यू मोर पे आके यहाँ पर आपने स्कॉलरशिप एप्लीकेशन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करना है। तो आपके पास जो है ना ये रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन होगा। अब बेसिकली अगर यहाँ पर पहले से आपका अकाउंट बना हुआ है, लास्ट ईयर आपने अप्लाई किया है, तो वो आप उसी ईमेल और पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर आप न्यू यूज़र हैं तो नया आप अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। अपना नाम लिखेंगे और यहाँ से ईमेल, एक पासवर्ड लिखेंगे, कंफर्म पासवर्ड, और ये जो कोड आपके पास नीचे शो हो रहा है ना, ये आपने यहाँ पर लगा के सबमिट करना होता है बेसिकली। सो जैसे सबमिट करेंगे तो आपके पास कुछ इस टाइप का एक कोड आता है, ठीक है, यानी कि वेरिफिकेशन का। तो ये जो लिंक है इस पर आप क्लिक करके अपने ईमेल को वेरीफाई करेंगे, उसके बाद लॉगिन करेंगे तो आपके पास जो है ना बेसिकली कुछ इस टाइप का एक डैशबोर्ड शो होगा, कुछ इंस्ट्रक्शंस शो होंगी। यहाँ पर ये वाले जो ऑप्शंस हैं ना ये डिसेबल होंगे लाइक this, इस तरीके से। तो पहले आप जैसे ही अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को फिल करेंगे ना, आप यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के सेक्शन पे क्लिक करके अपनी ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन जब पूरी तरह फिल करेंगे तो आपके पास ये वाले ऑप्शन ब्लू शो होंगे, ठीक है। पहले ये आपके पास इस तरीके से शो होंगे। मैंने यहाँ पर फिल किया हुआ है, इसके बाद उस वजह से मेरे पास यहाँ पर ब्लू शो हो रहा है। तो मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ, एडिट पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके यहाँ से मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन को ब्लर करूँगा क्योंकि ये हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है और अगर ये शो करते हैं ना तो बेसिकली वीडियो रिमूव हो जाती है, बाकी है कुछ भी नहीं। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, आप अपना जो पासपोर्ट पे आपका जो नाम है वो यहाँ पर नाम लिखेंगे, लास्ट नेम या आपकी जो सर नेम है, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर क्या है और अपना स्टेटस बताना है कि मैरिड है या अनमेरिड, अपना कंट्री और आपका सिटी ऑफ बर्थ, आपका रिलीजन क्या है, आपकी नेशनैलिटी यहाँ से चूज़ करनी है, आपकी नेटिव लैंग्वेज कौन सी है, पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट की expiration date, personal contact number, यहाँ पर आप अपना टेलीफोन नंबर, ईमेल एड्रेस और अल्टरनेटिव ईमेल एड्रेस बताएंगे। We chat या स्काइप की आईडी आपने यहाँ पर मेंशन करनी है, क्योंकि इस आईडीज़ के थ्रू जो है ना वो चाइनीज़ यूनिवर्सिटी वाले आपसे इंटरव्यू जो है ना वो कंडक्ट कर सकते हैं। इसके बाद ये इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर में आप अपने सिबलिंग्स में से या दोस्त का दे सकते हैं, इन केस एमरजेंसी वो आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं वंस स्कॉलरशिप आपको ग्रांट की जाएगी तब, ठीक है। तो यहाँ पर उनका जो है वो आप कॉन्टैक्ट नंबर लिखेंगे और यहाँ से जेंडर चूज़ करेंगे और उनसा रिलेशन आपका क्या है उनसे, ठीक है, और टेलीफोन नंबर, उनकी ईमेल एड्रेस, उनकी कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आप लिख कर वेरीफाई एंड सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाला सेक्शन हमारे पास सेव हो जाता है। ये हमारा एजुकेशनल वाला सेक्शन है। इसमें आपने जो है ना, अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने यहाँ पर सीनियर हाई स्कूल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इन केस अगर आप मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ से आपने बैचलर्स सेलेक्ट करना है, क्योंकि पहले हमें हाईएस्ट एजुकेशन बेसिकली देनी होती है, ठीक है। तो मैं जैसे बैचलर्स के लिए अगर अप्लाई करना चाह रहा हूँ तो मैं यहाँ से सीनियर हाई स्कूल के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से फील्ड ऑफ स्टडी अपनी लिखूँगा, कंट्री और यहाँ से इंस्टीट्यूट का नाम। ये मैंने रैंडम इन्फॉर्मेशन पुट करके ये फॉर्म को सेव किया है। आपकी जो करेक्ट है ना वो आप यहाँ पर देंगे। और यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन में आप जैसे मास्टर के लिए अप्लाई करेंगे तो बीएससी लिखेंगे और बैचलर्स के लिए कर रहे हैं तो आप यहाँ पर एफएससी लिखेंगे, ठीक है। और आपकी जो एफएससी है वो कहाँ से कहाँ तक की है, उनके ईयर्स आपने मेंशन करने होते हैं। यहाँ पर आप अपनी मैट्रिक की इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर कोई और अदर सर्टिफिकेशंस वगैरह हैं तो वो आप दे सकते हैं। लास्ट में आप एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री में अगर कहीं पर आपने काम वगैरह किया है तो वो आप यहाँ पर उनकी एम्प्लॉयर नेम, ठीक है, और वर्क एंगेज, यहाँ पर टाइटल और पोजीशन, एम्प्लॉयमेंट की ड्यूरेशन कितनी थी वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। उसके बाद आप वेरीफाई एंड सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये आपसे जो है ना वो अगर आपका चाइना में किसी से कांटेक्ट है तो आप उनका यहाँ पर डिटेल दे सकते हैं, अगर नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली इसको लीव भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये लास्ट में आपसे फैमिली मेम्बर्स का पूछ रहे हैं तो आप अपने स्पाउस का नाम, ठीक है, स्पाउस की एज, स्पाउस का ऑक्यूपेशन क्या है, अपने फादर्स का नाम, फादर्स की एज और फादर का ऑक्यूपेशन क्या है, मदर का नाम, मदर की एज और मदर का ऑक्यूपेशन क्या है, ठीक है। इस तरीके से आप वन बाय वन इनकी इन्फॉर्मेशन दे के यहाँ से वेरीफाई एंड सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब जैसे ये हमारी तीनों सेक्शन कंप्लीट होते हैं तो उसके बाद हम फिनिश करेंगे, ठीक है। फिनिश करते ही यहाँ पर जो है ना हमारे पास बेसिकली जो मेन एप्लीकेशन है वो है हमारा एप्लीकेशन ए, ठीक है।
तो अब यहाँ पर जो है ना आप देखेंगे तो ये आपसे एजेंसी नंबर जो है ना वो पूछेगा। एजेंसी नंबर आपको कहाँ मिलेगा, ये आप HEC की वेबसाइट से यहाँ पर देखें, ये है हमारा एजेंसी नंबर, ठीक है। तो ये एजेंसी नंबर आप यहाँ पर जैसे ही पुट करेंगे ना तो यहाँ पर हमारा पाकिस्तान का नाम आ जाएगा। यहाँ से आपने चाइनीज़ प्रोफिशिएंसी में आपने रेट करना है, अगर आपको आती है तो पुअर, गुड या एक्सीलेंट के इन तीनों में से कोई एक सिलेक्ट करें, अगर नहीं आती है तो आप यहाँ पर नन के ऑप्शन पे क्लिक करें, ठीक है। और इस तरीके से आप इंग्लिश की भी प्रोफिशिएंसी रेट कर सकते हैं, ठीक है, पुअर, गुड या एक्सीलेंट के फॉर्म में। और उसके बाद यहाँ से प्रेफर्ड टीचिंग लैंग्वेज आपने यहाँ से चाइनीज़ बेसिकली सिलेक्ट करना होता है, क्योंकि जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट हैं उनके लिए 1 से 2 साल का वहाँ पर इंग्लिश नहीं बल्कि चाइनीज़ लैंग्वेज प्रिपरेटरी कोर्स भी होता है। इनमें से ये HSK का एक सर्टिफिकेट होता है, तो अगर वो है तो आप यस करें, अदरवाइज़ इसको नो कर दें। और English proficiency certificate like IELTS या टॉफिल वगैरह है तो आप यस करके उनकी डिटेल दे सकते हैं, अदरवाइज़ इसको नो पे ही रहने दें, ठीक है। यहाँ पर आप 3 चॉइसेस रख सकते हैं, यानी कि 3 इंस्टीट्यूट के नाम रख सकते हैं। यहाँ से यूनिवर्सिटी का नाम चूज़ करें, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से डिसिप्लिन और उसके बाद यहाँ से मेजर्स आपने यहाँ पर लिखने हैं। अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन यूनिवर्सिटीज़ के आप ना गूगल करके इनके नाम वगैरह चेक करें, सॉरी इनकी वेबसाइट पे जाके इनकी रिक्वायरमेंट चेक करें, ठीक है, कि एकेडमिक रिक्वायरमेंट या लैंग्वेज रिक्वायरमेंट क्या है। सो उसके बाद ही यहाँ से आप जो है वो केयरफुली चूज़ करें तीनों यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट्स, ठीक है, और यहाँ से आप उनके मेजर्स चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ही यहाँ से जैसे आप ये तीनों चीज़ें सिलेक्ट करते हैं, ऊपर डेट वगैरह ये यहाँ पर ये ऑटोमेटिक आ जाती है, ठीक है, ड्यूरेशन आपकी जो है स्टडी की वो। यहाँ से ये अगर आपने चाइना में वर्क वगैरह किया है तो यस करें, अदरवाइज़ इसको नो पे ही रहने दें इन तीनों ऑप्शंस को, ठीक है। अगर आपके पास प्री एडमिशन लेटर है तो आप यस करके उनकी डिटेल दे सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ से आप नो के ऑप्शन पे क्लिक करके वेरीफाई एंड सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपसे जो है ना वो आपकी डॉक्यूमेंट्स का सेक्शन है, इसमें आपने जहाँ पर भी यस लिखा हुआ है ना वो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करना होगा, ठीक है। और यहाँ से आईडी कार्ड और उसके बाद आपका जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है, लाइक आपकी इंटरमीडिएट की डिग्री और इंटरमीडिएट की मार्कशीट, वो आपने अपलोड करनी होगी, और स्टडी प्लान, ठीक है। इसके बाद ही यहाँ पर पासपोर्ट के जो फ्रंट पेज हैं उनकी आपने कॉपीज़ अपलोड करनी होती है बेसिकली। और उसके बाद यहाँ से दूसरा डॉक्यूमेंट्स कौन सा है, ये क्रिमिनल रिकॉर्ड वाला, ठीक है, नॉन क्रिमिनल रिकॉर्ड, तो ये आपने अपलोड करना होता है। उसके बाद आपने यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो बेसिकली सबमिट हो जाती है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर देखें सबमिट करता हूँ ना तो मेरी यहाँ से एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी।
अब यहाँ पर ये जो है ना इस प्रिंट का ये सेक्शन है, इस पर आप प्रिंट करके ये जो एप्लीकेशन है ये डाउनलोड करके रख लें और इसके साथ आप ये वाले जो है वो डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे, ये वाले डॉक्यूमेंट्स सारे, ठीक है। अब मैं आपको जो है वो HEC की वेबसाइट पे जो है वो ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसीजर बताता हूँ और इस वाले सेक्शन में अगर कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। अब HEC की वेबसाइट पे कैसे हमें फॉर्म को फिल करना है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ से ये देखें, ये है बेसिकली scholarship.hec.gov.pk, ये हमारा है HEC का पोर्टल, ठीक है। अच्छा जी, तो अब यहाँ पर HEC के पोर्टल पे अप्लाई करने के लिए यहाँ पर जो पोर्टल है scholarship.hec.gov.pk, ठीक है, इस पर आपने क्लिक करना है। तो आपके पास कुछ इस टाइप का एक डैशबोर्ड शो होता है। यहाँ पर अगर आपका अकाउंट बना हुआ है तो लॉगिन करें, अदरवाइज़ यहाँ पर साइन अप करें, ठीक है। It means कि आप यहाँ से अपना नया अकाउंट बनाएं। लेकिन अगर आपका अकाउंट यहाँ पर बना हुआ है और आपको ईमेल भी याद नहीं है, आपका अकाउंट लॉक हो चुका है किसी रीज़न की वजह से, तो आप पहले अनब्लॉक करवा लें, ठीक है, HEC से। अगर आपको नहीं करना आता है तो आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू, मैं आपका अकाउंट रिकवर करके दूंगा, ठीक है। और आपके लिए यहाँ पर अप्लाई भी कर लूँगा, लेकिन उसकी मैं चार्जेस आपसे लूँगा, लेकिन आपका जो अकाउंट है वो आपको मैं रिकवर करके आपके लिए अप्लाई भी करूँगा सिर्फ HEC के पोर्टल पे। बाकी जो CSC का पोर्टल है वहाँ से आपने खुद अप्लाई करना होगा, ठीक है। सो यहाँ पर आप अपना नाम, लास्ट नेम, पासवर्ड, ठीक है, और यहाँ पर फ़ोन नंबर वगैरह लेके यहाँ पर सबमिट करेंगे, ठीक है। और मुझसे राब्ता करने के लिए जो है ना आप 03048181016, ये मेरा व्हाट्सएप का नंबर है, इस पर आप राब्ता कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ही आपने जो है वो सबमिट कर लिया, आपके पास वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो आप अपने कोड लगा के या अपनी ईमेल को वेरीफाई करके आप जो है ना यहाँ से लॉगिन करेंगे या साइन इन करेंगे। साइन इन करते ही आपके पास कुछ इस टाइप का एक डैशबोर्ड शो होता है। आपने बेसिकली यहाँ से जो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ अब्रॉड का सेक्शन है ना, इसमें आपने जाना होता है और यहाँ से आपका जो है ना वो फॉर्म आपको मिलेगा। सो ये फर्स्ट सेक्शन, ये प्रोफाइल का, इसमें हमारी पर्सनल डिटेल होती है। ये मैं थोड़ा सा वीडियो को ब्लर करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखें आपका अपना नाम होता है, बेसिकली मिडिल नेम या लास्ट नेम, आपका स्टेटस क्या है, जेंडर क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ और आपके फादर का नाम, ठीक है। आपका जो डोमिसाइल है वो सिंध रूरल है या अर्बन है या पंजाब का है, तो जो भी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे, अपनी परमानेंट एड्रेस, अपना कंट्री, अपना सिटी, अपना डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, अपना पोस्टल कोड। पोस्टल कोड आपको गूगल पे आप अपना डिस्ट्रिक्ट लिख के सामने पोस्टल कोड लिखेंगे ना तो आ जाएगा। अगर आपकी मेलिंग एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर चेक बॉक्स के ऑप्शन पे टिक लगाएं, अदरवाइज़ इसको आप लीव भी कर सकते हैं और यहाँ पर डिफरेंट एड्रेस दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आप नेक्स्ट करें।
नेक्स्ट करते ही ये आपसे एजुकेशनल का डिटेल्स जो है ना आपसे मांगेंगे। अब यहाँ पर देखें, कह रहे हैं कि please provide complete education track record from lowest to highest. It means कि पहले आपने मैट्रिक की देनी होगी, उसके बाद इंटरमीडिएट की, उसके बाद बैचलर्स की, उसके बाद मास्टर की। अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ज़ाहिर है आपने पहले मैट्रिक और सिर्फ इंटरमीडिएट की देनी होती है, और अगर आप मास्टर के लिए कर रहे हैं तो मैट्रिक, इंटरमीडिएट, बैचलर्स, ठीक है, इनकी देनी होगी। यहाँ पर सिंपली ये मैंने ऐड की हुई है, आप यहाँ पर ऐड एजुकेशन के सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो बेसिकली आपसे कुछ इस तरह की जो है ना वो डिटेल्स मांगेंगे। क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पर मैट्रिक चूज़ करेंगे और यहाँ से आप जो है वो ये जो है ना आप लीव कर दें, ठीक है, दोनों ऑप्शन। यहाँ से स्टार्टिंग और यहाँ से एंड डेट लिखेंगे, यहाँ से डिग्री के ऊपर क्या नाम है, उसके बाद ये जो है वो डिग्री अवार्डिंग इंस्टीट्यूट की डिटेल है, ठीक है, यानी कि जहाँ से आपने मैट्रिक किया, कंट्री, यहाँ से सिटी, यहाँ से आपका बोर्ड और कौन सा स्कूल, पब्लिक है या प्राइवेट है, ठीक है। और प्रोग्राम टाइटल में आप मैट्रिक लिखेंगे और यहाँ से डिसिप्लिन में आप साइंस या कॉमर्स या टेक्निकल जिसमें भी आपने मैट्रिक किया वो आप यहाँ से चूज़ करेंगे। उसके बाद ये सर्टिफिकेट की डिटेल है, ठीक है, यानी कि यहाँ से जो है ना आप अपना रोल नंबर लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद ये आपसे आपकी टोटल मार्क्स और ऑब्टेन मार्क्स पूछेंगे, वो आप बताएंगे। उसके बाद यहाँ से आप सेव या अपडेट एजुकेशन पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी एजुकेशन सेव हो जाएगी। इसी तरीके से आपने अपनी इंटरमीडिएट या जो है वो एफएससी की इन्फॉर्मेशन देनी होती है, ठीक है, वही तरीक़ेकार है जो कि मैंने मैट्रिक का बताया। अपनी जो है वो एजुकेशनल डिटेल्स देने के बाद आपने यहाँ से नेक्स्ट करना होता है। बेसिकली नेक्स्ट करते ही आपसे ये एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स मांगते हैं। तो बैचलर्स के स्टूडेंट्स के पास ऑलमोस्ट नहीं होती है, लेकिन अगर आपके पास है तो यहाँ पर एड एम्प्लॉयमेंट के सेक्शन पे क्लिक करके दे सकते हैं। बाकी जो बैचलर्स या सॉरी मास्टर या पीएचडी के हैं उनके पास होता है तो वो यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट करें, यहाँ से आपने चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप चूज़ करना है और यहाँ से आपने बैचलर्स चूज़ करना है। डिसिप्लिन में आपने बायोलॉजिकल साइंस, ये मैंने वहाँ पर जो चूज़ किया था ना उस वजह से मैं यहाँ पर चूज़ कर रहा हूँ। आपने आपका जो भी डिसिप्लिन है, इंजीनियरिंग है, मैनेजमेंट है, मेडिकल है, जो भी है ना वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से सब्जेक्ट ऑफ स्टडी क्या है आपका वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये मैं जो है वो रैंडम इन्फॉर्मेशन पुट कर रहा हूँ। सो मैं यहाँ से ऐसे ही ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ही यहाँ से मैं ये टिक लगा के नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करूँगा। अच्छा जी, कह रहे हैं मेरा ये फॉर्म ऑलरेडी एग्जिस्ट है, तो मैं यहाँ से अपने उसी फॉर्म को यहाँ से कंटिन्यू करूँगा।
अच्छा जी, ये वाला जो सेक्शन है इसमें बेसिकली आपसे जो है ना वो फॉरेन कंट्री का नाम और फॉरेन की यूनिवर्सिटी, यानी कि यहाँ पर आपने जो यूनिवर्सिटी सेलेक्ट की थी CSC portal में, उसकी आप डिटेल दे सकते हैं, ठीक है। उनका नाम, उनका वहाँ पर डिपार्टमेंट क्या रखा है आपने, यूनिवर्सिटी की रैंकिंग क्या है, उनकी ईमेल एड्रेस, उनका फ़ोन नंबर और यहाँ से रिसर्च प्रपोजल या आपका जो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस होता है बेसिकली जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स के लिए, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और बाय the way किसी भी यूनिवर्सिटी का कॉन्टैक्ट डिटेल आपने निकालना है ना, तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी का नाम लिख के सामने कॉन्टैक्ट डिटेल लिखेंगे तो ना आपके पास यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। सो हम वापस जाते हैं और यहाँ पर हम नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करते हैं। अगर आपके पास हैट का टेस्ट स्कोर है तो आप यहाँ पर चेक बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पर स्कोर का बता सकते हैं, अगर नहीं है तो यहाँ पर इसको अनचेक ही रहने दें, ठीक है। प्रीवियसली अगर आपको स्कॉलरशिप मिली है तो आप यस करें, इसको अगर नहीं मिली तो नो करें, ठीक है। और यहाँ पर इंग्लिश प्रोफिशिएंसी में आपने अगर आपके पास आइल्स, टॉफल या कोई एग्ज़ाम की रिज़ल्ट है तो आप दे दें, अदरवाइज़ इसको भी रहने दें। यहाँ से आपने एक तो आपका स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ आपने अपलोड करना होगा और दूसरा आपने क्रिमिनल रिकॉर्ड सर्टिफिकेट, ठीक है, वो आपने यहाँ से अपलोड करना होगा। उसके बाद आपने यहाँ पर अंडरटेक के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से सबमिट करना होगा। तो ये सिंपल तरीक़ेकार है HEC के पोर्टल पे अप्लाई करने का। अगर कोई क्वेश्चन है, कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो आप नीचे मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूँ, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें, ठीक है।